देश और प्रदेश सरकार के लिए जहां एक और किस्तान आंदोलन सरदर्द बना हुआ है वहीं आज दक्षन हर्याना जलो के प्रावेट स्कूल असोसियेशन पहली से आठवी कक्षा तक के स्कूल खोलने के लिए सरकों पर प्रदशन करते हुए डीसी के माध्यम से मुख्यमंत्री के नाम ग्यापन सौपा और चितावनी दी कि यदि सरकार ने 4 जनवरी तक कोई फैसलर नहीं लिया तो प्रावेट स्कूल असोसियेशन तमाम 22 जिलो के प्रावेट स्कूल संचालकों के साथ निर्ने लेकर बड़ा कदम उठाएगा दिखाई दे रहा ये नजारा बल्लबगर का है जहाँ अज बल्लबगर प्रावेट स्कूल असोसियेशन के संचालक पहली कक्षा से आटवी कक्षा तक स्कूल खोलने की मांग को लेकर सडकों पर उत्रे एसोसियेशन ने आज अपनी मांग को लेकर डी सी के माध्यम से मुख्यमंत्री के नाम क्यापन सब जिसमें मांग की गई है कि अब पहले से आठवी तक स्कूल खोल दिये जाएं ताकि बच्चे अपनी पढ़ाई सुचारू रूप से करके परिक्षाय दे सके एसोसियेशन के प्रधान चंद्रसेंग शर्मा ने बताया कि कुरोना काल में स्कूल बंध होने से जहां उनकी आर्थिक इस्तिती चर्मरा गई है वहीं बच्चों का भविश्य भी दाओं पर लगा हुआ है उन्होंने कहा कि जिस तरह से सरकार नौवी से बार्वी तक के चातरों के लिए इसकूल कोले जाने चाहिए ताकि समय रहते बच्चे पढ़ाई कर सके और अपने पेपर दे कर अगली कक्षाओं में प्रवेश ल नहीं लिया तो तमाम प्रदेश के बाइस जिलों के प्राइवेट स्कूल एसोसियेशन मिलकर कोई बड़ा फैसला ले इस अफसर पर अन्य स्कूल संचालकों ने कहा कि अब सरकार को पहली से आठवी कक्षा तक पढ़ाई के लिए छूट दे देनी चाहिए लेकिन वह सरकार स भी कोई टकराव के स्थिति पैदा नहीं करना चाहते हैं चंद्र सुष्ण सर्मा बल्लोगड प्राइवेट स्कूल एसोसित का प्रधान आपके चैनलों के आपके सभी मीडिया के माध्यम से शिक्ष्या मंत्री और मुख्यमंत्री जी के नाम हमने अपना ग्यापन दिया है और उस ग्यापन में सरकार से हमने ये अर्ज की है कि पहली क्लास से आठमी क्लास तक के भी स्कूल खोले जाएं इसलिए अर्ज किया है कि पहले हमने ग्यापन दिया था तो सरकार ने नौमी क्लास से बार्मी तक के हमारे स्कूल खोल दिये गए थे आज हम चाहते हैं कि बच प्रतिनी दिये वह यही बात रख रहे हैं एक साही के अपने के सरकार चार तारीक से चार जनवरी से हमारे स्कूलों को खोले और यदि इसमें कहीं सरकार की तरफ से कोता ही रही तो हम चार तारीक के बाद अभी छे ते और बाइस जिलों की एक सयुप्त मीटिंग बुला करके और किसी भी अर्गले स्टेप के लिए गोशना करेंगे और इन स्कूलों के खोलने पर बिचार करेंगे इनकी डिमांड है कि पहली से अर्फिल तक के स्कूल जो है वो खोले जाए और ओफ-लाइन जो स्टेडी की इनकी डिमांड है उनकी जो भी मांग है वो हम आगे देखो यह सरकार का डिसीजिन है सरकार डिसीजिन लेगे इसको भेदेंगे उपनी जाए